रब्बानी दी स्कॉलर यूटूब चैनल इलमी अदबी दीनी मिली समाजी सकाफती तहजीबी फलाही तिबी फनी माशी तजारती माशरती इंतिजामी इनकलाबी तहरीकी तहकी की तकनीकी तपतीशी तामीरी तालीमी वो मालूमाती यूटूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और बेल ऐकोन प्रेस करें रब्बानीदी स्कॉलर यूटूब चैनल पर बेलाता आखिर जो एज दूसरा अनलाइन तद्रीस में जदीद आलाइद का इस्तेमाल कितना मुजीर है कितना प्रोफिसर यह उन्वाण जैसल अमारे गूफराहं सहरी सहर को दिया गया था मगर विस वक्त नासिक में जो है मौझूद है। मैं अब्दुलमजुद सिद्धिकी साब से चाहूंगा कि वो इस सुन्वान पर गुप्तगो करें अब्दुलमजुद सिद्धिकी इसमिल्यारख्माली रहीं आउंडाइन टीचींग के संब्द में जो इंस्ट्रुमेंट्स यूज होते हैं वो कितने हट तक के हमारे लिए लाब जायक है फाइदा मंद हैं या कितना नुप्सान देने वाले हैं यह एक उन्वान है इसके ओपर बहुत मुक्तसर्प बात करके मैं इजाज़त चाहूंगा क्लासेस जब से बंद हुमें एक मसला सभी के सामने रहा है कि भई दर्स तद्रिस का टीचिंग का कुछ न कुछ तो काम होते रहने चाहिए और उसके लिए यह ओनलाइन टीचिंग का एक सिलसला शुरू किया गया यह सोच कर कि नहीं से कुछ तो बेहता थी इस काम की शुरुआत हुई टीचिंग की जाने लगी बच्चे घरों पर बैठ कर मुबाईल के जरीए स्कूल से जारी किये गए जो लेसंस होते थे अपने मुबाईल पर देखते थे सुनते थे और इस तरह से कुछ न कुछ टीचिंग का काम आगे बढ़ता था इस अब तक यह बात मुफीद हुई कि वही टीचिंग से उन लोगों को जोड़कर रखने का एक सिलसला जारी रखा दे उसमें बाद बच्चों ने मुबाईल के इस्तिमाल के हुनर को भी सीखा यह भी एक पॉजिटिव उसमें चेंज है जिसको मान सकते हैं कुछ न कुछ इसके अंदर अच्छी बाते हैं ऐसा हम मान के चलते हैं लेकिन समस्याई जो है मसाई जो है उसके बहुत लंबी फैरिस्थम को मिलती एक लंबी लिस्ट मिलती है सबसे पहली बात यह कि हर विद्यार्थी हर तालिवें के पास मुबाइल की स्वीदा है या नहीं उसके पास यह सोलित है यह नहीं इसके ओपर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया बहुत सारे खर ऐसे हैं गरीब फैमिलीज जो गूसरों के हाथ में मुबाइल देखकर उनके दिल में एक हसनत होती है कि काश हमारे हाथ में भी मुबाइल होता नहीं खरीच सकते हैं कुछ गरों में मुबाइल से हैं लेकिन यह जो हैंड्राइट के जो इसमें अपने जो सिस्टम है इस किसमें की सोहलत उनके पास नहीं है बटन वाला है जो उनके अपने बहुत एहम कुछ मामलाद घर के होते हैं कुछ फैमिली के होते हैं रिष्टेदारों के होते हैं नाचेवाइद लोगों के होते हैं थोड़ा सब लोगों से कुछ दोस्तों के होते हैं कुछ संतक के बात हो जाते हैं इस पर टीचिंग का काम तो हम सोच भी ने सकते हैं बात घरों में इस टेक्नलोजी के मुबाइल हैं लेकिन घर के जिम्मेदार आदमी के पास है जब उसे जाना होता है घर से चला जाता है अगर उसी वक्त क्लास में टीचिंग का मामला हो रहा है तो बच्चे के लिए उस वक्त मुबाइल प्रवाइड करना मुहिया करना उसको देना यह बहुत मुश्किल होता है बहुत कम बच्चे ऐसे हैं जिनके हाथों में मुबाइल पहुंचता है और वो उससे काम ले सकते हैं लेकिन उस पर भी अगर आप ध्यान दें कितने विद्यार्ची कितने इस्ट्रेंस ऐसे हैं जो बहुत सिंसिरली उसको इस्तिमाल करते हैं मुबाइल है क्लास हो रहा है कुछ बच्चे उसको देखते हैं कुछ सीखने समझने कोशिश करते हैं कुछ सरपरस्ट उसमें दिल्चस्पी लेते हैं तो कुछ पैरेंस उसमें दिल्चस्पी लेते हैं तो वो उसमें लगते हैं जुटते हैं लेकिन जिन parents के लिए रोटी रोजी ही एक समस्या है उनके लिए एक मसला है जो सुबह उठते हैं तो अपने रोटी रोजी के लिए निकल जाते हैं घर से बाहर और पर जो होती हैं वो भी घर के काम करने के बाद दो पैसा कमाने की कोशिश में लगी रहती हैं वो तो इसके बारे में सोच भी नहीं सकते हैं यहां तक के जो well-to-do families हैं जो अच्छे घर के रासूदर लोग हैं खाते-पीते घर के लोग वहाँ पर भी घर पे बहुत ज़्यादा education नहीं है तालीम नहीं है सिक्षन नहीं होंती उसकी एहमियत उसकी महत्ता के बारे में बहुत कम जानते या ध्यान नहीं देते हैं मुबाइल है बच्चे को दिये हैं क्या कर रहा है उसका उफ्योग कर रहा है सही जंग से उफ्योग कर रहा है इस्तिमाल कर रहा है ध्यान दे रहा है पढ़ रहा है कि कि उस वक्त कुछ गेम्स देख रहा है और उसके साथ साथ एक बात ये भी देखने में आई है कि जब वो लेशन का वक्त खत्म हो जाता है तो उसके बात वो जो होता है वो कुछ इसका इस्तिमाल अलग धंग से करता रहता है डिफिनिटली मैंने खुद देखा है अपने घर में देखा है रोकने की हमने कोशिच भी किया करते भी है लेकिन बच्चे दो बच्चे हमरार बहराल अपना रास्ता निकाल लेते हैं जिस तरह पानी बहने के लिए अपना रास्ता निकाल लेता है वैसे ही बच्चे भी मुबाइल इस्तिमाल करने के लिए अपना वक्त अपना रास्ता निकाल लेते हैं गेम्स में लग जाते हैं बड़ी उम्र के बच्चे तो अलग इस्तिमाल करने लगते हैं जिसकी वज़े से आगे चलकर उनके मिजाज पर उनकी सोच पर काफी असरात पड़ते हैं उसका प्रभाव उसका असर क्या होगा यह बच्चे कहां जाएंगे यह सब बाते हम लोगों के सामने हैं जो निगेटिवली हम लोग इसको जब मनफिट हैं से हम लोग इस बसाइल से जूज रहे हमारे बच्चे जूज रहे हमारे समाज जूज रहे हैं यह कुछ बसाइल मैंने आपके सामने रखे हैं क्या हैल हो सकता है थोड़ा सा इसके बारे में हमको आपको सोचना होगा उसके लिए कुछ सुझाओ हम आपको देने वाले हैं जैसे मिसाल की तौर पर आप अपने स्कूल के जरीए जो टीशेर उस पर्टिगूलर एरिये में रह रहा है जिकास एरिये में जहां रह रहा है वहां पर या तो खुद अपने स्कूल से से बच्चों को कुछ मुबाईल इस तरह से दें कि भई जब क्लासिस पूरे हो जाएंगे तो मुबाईल उसको वापस देना होगा ताकि दूसरे बच्चों के कामा से ले या उन लोगों को एक जब जमा करें उसके ओपर वो उस एरिये के जो बच्चे दो चार पाँच बच्चे हैं वो सब उससे इस्तिफादा को उससे फाइदा उठा सके लाब ले सकें कुछ बच्चों को अगर मुम्किन है टीचर अपने तौर पर कुछ टीचर से अपने तौर पर मिलकर या उस वार्ड के कुछ जिम्मेदार लोग जो साहभी हैसियत है जिनको अल्ला ने कुछ नवाजा है जिनको थोड़ी सी आमद्नी है अच्छी है ऐसे लोगों से रिक्वेस्ट करके ऐसे बच्चों को हम हैंड से जिलवा सकते हैं इस किसमे की कोशिशें हैं ये की जा सकती है ये कुछ बाते हैं जो इस मसले के इस समस्या को दूर करने के लिए हम इसका यो कर सकते हैं इस्तिमाद कर सकती है मैं आप हजरात मैंसे भी चाहूंगा कि कुछ ऐसे मश्वरे इस मसले को खास तोर पर मुबाइल के मामले को पैरेंस से जोडने के हवाले से अगर आप लोगों के जहन में कुछ मामलात हों कुछ मश्वरे हो तो इस उन्वान पर आप लोग हमारी रहनुमाई करें सब जानते हैं अच्छी स्टेडी है समाज की तविबारे में भी और से बड़ी बात बहुत अच्छे दंग से बोलते भी हैं तो मैं खास वर से उनसे मेरी तवक्य है उनसे सब्सक्राइब अच्छी अंदाज में गुप्तगों की है यह तक आओ अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कि अगर कोई महले में कोई अमीर अदमी है तो भी गरीब बच्चों को हैंडसेट दिला दे इसी तरह से कुछ दिन पहले जब से लॉकडाउन लगा है विवंडी मे एक घर बहुत गरीब खांदान उसमें तीन बच्चे इसकुल पढ़ने वाले और वो घर में मोबाईल एक था तो वहां की एक लड़की खुदकसी कर ली थी कि मेरे को मोबाईल नहीं देते और तंग आगा आगे खुदकसी कर ली और इसी तरह से एक अकबार न्यूज आई अगर शेट लिए तो भी 10 यार से कमकर नहीं है यह सब जनराल इतनी बात है जो सभी को मालूम है तो इसमें यह एक चीज है कि हर स्कूल में तीन गरीब बच्चों को निकाल कर उनको तीन-तीन मोबाईल दिला देना चीए अब इसको देना कैसे तो पोली टेशन को खत ऐसा लिखो कि तुमने जितने मुबाईल चोर पकड़े ना सो मुबाईल हमको दे दो इसके लिए स्कूलों में जाकर बार देए संब्यें तो CCI की तरफ से एकार लेटर उनको दे दो कि भाई जितना है ना वो काम में आ जाएंगा और बच्चल इसके अंदर तालीम से जुड ज अभण आज के इस ब्रॉग्राम के सद्र और तमाँ जिम्मेदारण और आए मेरे साती हसादार टीचर्स तर दो काफी मजाई अंदाज में यह बात को कह दिया तो यह बात तो सिर्फ मजाई अंदाज में लेकिन यह देखा जाए तो बहुत सीरियस प्रॉग्लम है इसके हल करने के लिए हमें ही इसके लिए अक्दामाद करने होंगे हम हर महले में जिम्मधारान हैं कार्पुरेटर हजरात हैं और समाजी सुझ बुझ रखने वाले इनसान भी है अगर इनके साथ मिल कर एक ऐसी कमेटी वहाँ पर तश्कील दे दी जाए और वहाँ पर तब जो जिनके बच्चे स्कूल जाते हैं ऐसे सर्प्रस की मिटिंग रख ली जाए और आप जो है इस आई सी सी आई के जो जिम्मेदारा हैं इन में जिए कुछ अस्परात को वहाँ बलाकर एक छोटा सा प्रोग्राम रख दिया है और आउनलाइन तदरीश की अफादियत उसकी एहमियत उसके बारे में सर्प्रस को गोज़ गुजार की जाए तो सर्प्रस इस बात जिम्मेदारी समझ कर अपने बच्चे को खुद से इंडरॉइट दिलाएंगे ना सिर्फ इंडरॉइट दिलाएंगे बलके अपने बच्चों के साथ मिल कर उसको तालीम के दिल्चस्पी पैदा करने के लिए उनके वक्त देंगे ताकि बच्चे बैठेंगे और ये जो आपस में जो घर में एक मॉबाइल का मसला है ये मैं नहीं मानता ये बहुत बड़ा मसला है मॉबाइल आज सभी बच्चों के बास होता है ये कोई कहने की बात नहीं है कि महासी मशायले बच्चे के लिए तब गेम के लिए मॉबाइल मिल जाते हैं तो क्या सर्प्रेस अपने बच्चों को क्या तालीम के लिए मुबाइल नहीं दिलाएंगे जरूर दिलाएंगे बस कोशिश हमें ही करनी है मिलकर अगर हमें ये काम करेंगे तो इन्शालला इसका नतीजा पॉजिटिव ही निकलेगा और हंडिट पसंड निकलेगा इतना कहते अरशा सर के बाद आप कोई कहना कचाए तो सर ने कहा कि मुबाइल हर कोई अफोर्ड कर सकता है लेकिन कुछ फ्रेमिलिया हैं जो बिलो पावर्टी लेवल हैं वहाँ पर मसला है जहां पर बच्चे भी जादा है एक मसला ये हैं कि एक मुबाइल घर में किसी दरह से नहीं मकर दस बच्चे हैं दस बच्चों की कलाजा अलग अलग टाइम नहीं बलके किřच कलासे एक ही मुगत तो उस वक्त है कुछ बच्चों का नुक्सान भी होता है तो इसका क्या सत्यबाब हो आपश को ब्रोझ गोर करें आज सर जो है त्स अबी सर ने जिस मस्रे पर रोश्ची डाली है उसका सद्दबाब एक तरह से हो सकता है और ये के हम बजाए आउन लाइन लेक्शर देने के हम अपने बच्चों के अंदर वाटसाप गूरूब बना ले इसकूल के अंदर असाजदा उस गूरूप के अंदर अपने लेक्शर को अप्रोड कर दे और जब बच्चों को सहुलत मिले जब उनके बाद मुबाइल आवेलेबल हो तो वो अपनी सहुलत से उसे देख लिए अलहम लेला हमारी स्कूल में इसी तरह से हो रहा है तो हमारे हाँ पे आउनलाइन लेक्चर लेने का सिस्टम नहीं है टीचर्स लेक्चर्स को वास्टप पे अप्रोड करते हैं बच्चे अपनी सहुलत से देख कर उससे इस सभाव है करते हैं तो उसका एक रास्ता ही हो से आज सर्वी इससे पहले आप जो हैं अभी एक नाम हमारे सामने आया है MSG कॉलेज से आए हुए हीरे सर है डॉक्टर हीरे सर यहां पर मौझूद है मैं उससे घाहूंगा कि इस मौज़ों पर बात करें त्रिस्पिक्टर डायस और मेरे सब भाईवयनों जो आज का इक kovid के का प्रेड ने को और सोसाइटि का जिम्हेदार नाची बेज़ को स्कूल प्रेड में तो लेकीश सोमस्य ने बोला कि सब के पास मौबईल तो है लेकिन बच्चों बच्चों आभी मैं सर सुभ़ से ओनलाइन लेता हूं तो बच्चों का इतना मर्गा गुदाशिंता है उसमें कि वो देड़ सुमें दो धाई बच्चे अपना छे बच्चे चात बच्चे प्रिजन रहे थे स्कूल देख दीर दो दो अंड्रेड बच्चे एक्स क्लास में तो आभी है नहीं हो सकता लेकिन चालो है आपनी कोशिश याना मोबाइल आउनलाइन पड़ाई करने का एडिकेशन देने का तो बहुत सर ने बोला ना वो गलत है लेकिन आभी क्या याना उससे राष्टा निकाले है आइसा बात है तो अच्छा हो आपना सेमिनार लेया यहां पे अ मराटी तुम सा नुगास तरह मराटी तरह खरुखर आज मजे आपन मंतो विद्या मंदीर आनी विद्येचा मंदीर मंजे सोरशती चाज आपन एक कुटलाई तर ठीत आले वराच खरया अर्थाने सिक्षन ही ओता है ते यह ज आपनायजया आपनो है आनी अपन एकल्डाउन करते है तक खेला तरह मिनद्या रभाईबग शिद्यार आज तरह मिद्या बडार मंदीर आफानों iskate अनी था एक स्था आफिर बाली कोई एक नाड़िया तरहes अच्फर आपनाया फिद्या आपनों За य आणि यह आर्थाने आता तुम्चे जे काई सर बोलूंगेले कि आपले सोसाइटी मदले लोकान नी या जानना मोबाइल न सेल आशे लोकाना मोबाइल पोन जे पोज क्यों जे मुला रात्री जागरन करता तुम्चे जानना जोपन आउन आणि सकाली लेक्षेर ला अटेंड कराई लाउन आपन आणि सराहनी दर भार चांगले सांगित ले कि फढ़ दुकाना मदे काम करना रहा स्टिल तर त्या पोराना त्या प्रेड मदे शुट्टी जावी आणि फढ़ान चा प्रेड मदे काम करता स्टिल तर शिक्षन आचा प्रसार वाडेल आणि शिक्षन मुला शिक्षन घ्यू शक्तिल नाइतर मते अनपड़ अक्यों अशिक्षित रातिल तर या सरवागोस्टी दुमर आज सेमिनार घडूनान आणि या संदर बाद शरवा शुक्री अहिरे सर आपने जो अच्छी बात लिया पर लिए पेश की एक शक्स इससे पहले आए कि मैं जाओंगा कि लेडीज में से खातिन की तरफ से भी कोई नमाहिंदगी हो जाए हाँ आजाए सर लेडीज में से वे कोई नमाहिंदगी हो जाए इसके बाद उसके बाद मैं हम जो दूसरे टॉपिक लेए कासिम सर जो है जामतुरोदा से आए वे है वो आपके सामने अपनी बात रहे है असलाम लेकुम रह्मतुलाई बरकातों यहां पर मौझूद जो तबका है इनका जो तालूख तद्रीस है है ना और पुरी दुनिया में चीज मानी जाती है कि सबसे महनती तबका और हर चीज करने के लिए तयार बिलकुसूस अपने बच्चों के लिए और समाज के तो उसका जो एक हल है हमारे जो लेक्चर्स होते बिलकुस बड़ी जमात की जैसे 11-12 होगे फिजिक्स के लेक्चर 9-10 होगे मैस के लेक्चर वो आपको अगर एक मश्क हल करानी है तो कम असकम आदा घंटा लगते हैं आप उसको एडिट करिए चैनल बनाईए सर ने अभी म मोबाइल पर इखलाकी गिरावट देख रहे हैं इसका सौफीसा जो हिस्सा इंटरनेट का है तो हम यह तज्वीज रखते हैं कि आप खुद की वीडियो बनाईए देखिए इसमें थोड़ी महिनत लगी और तकलिप भी होंगी जो कि हम बखुशी उसको अंजाम देने के ल प्याजी की मिसाल बतारों में आप लैंग्वेजेस लेंगे आप तीन वीडियो में कर सकते हो आप यह जो वीडियो आपकी खुद की तयार चुद है क्योंकि बच्चा जो है आपके पास शुरू से पढ़ रहा है आपकी तद्रीस को बहुत जानता है आप यूट्यूब की बच्चों से शेर में नेट का इस्तिमाल नहीं कर रहा हूँ बिल्कुल भी आप मुम्किन है यह दे कि हमारे पास हजार बच्चे होते है क्लास में बड़ी बड़ी स्कूल है हमारे शेर में हजार बच्चे भी हो सकते है इसमें तकलीप भी आएगी आप कुछ जो बच्चे स्कूल पढ़ रहे, बैक वक्त, तीनों का वक्त, एक ही वक्त होता है, टीचिंग का तो हम किसको मोबाइल दे, अगर वो चीज हम शेयर कर देते हैं हमारी कुद की तद्रिस की भी, तो बच्चा दिन भर में वाली जब घर पर आ जाते हैं, उस वक्त भी देखके प्रण्दिगी या कोई और कुछ का एना चाहता है, आए कि खादिन की तरफ से, लेडी टीजर्स, लेजी हम अब अगले उन्वान की तरफ से, जो आखरी उन्वान है, उस तरफ आते हैं, जो असल उन्वान है, कि गवर्मेंट ने जो विरिज कोर्स दिया है, वो उसका मकस क्या है, इस बात को पेश करने के लिए, मैं एटिटी आई स्कूल के गवर्निंग कॉंसिल के जो रूपन है, जमीन करांती साहब, वो आपके सामने आएंगे, और इसके अंदर क्या मकासिद है, कि मकसद के तहत इसको तर्तीब दिया गया है, विरिज कोस को, वो आपके सामन का अलमबरदार, जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और बेल एकॉन प्रेस करें, रब्बानी दे स्कॉलर योटूब चैनल